हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ में बहुत ही काम आने वाले टिप्स लेकर के आई हूँ जो आपके बहुत ही काम आएंगे। क्या क्या टिप्स हैं ये देखने के लिए आपको फुल वीडियो देखना रहेगा। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक ज़रूर से करें। चलिए देखते हैं क्या क्या टिप्स हैं। और ये मेरा टिप्स है इसको लेकर के, करवे को लेकर के। मिट्टी का करवा तो हर किसी के लेडीज़ जो घर में मिल ही जाएगा, क्योंकि ये जब हम फास्ट रखते हैं ना करवा चौथ और अष्टमी का, तो इसी से अर्घ देते हैं। तो ये घर में मिलता ही है, हम इसे रख देते हैं उठा करके। आप इसे किस तरीके से यूज़ में ले सकते हैं और जो अच्छा भी लगता है किचन के काम में। आप चाहो तो इसमें प्लांट वगैरह भी लगा सकते हो, छोटा मोटा कोई प्लांट हो उसको भी लगा सकते हो। और बाकी तो मैं इसमें ना इस तरीके से चम्मच रखती हूँ अपने किचन में। तो इसमें जितनी भी सारी आपके घर में स्पून है, इसमें अच्छा बहुत सारी स्पून आ जाती है। तो आप इसमें रख करके एक साइड में किचन में रख दें और देखने में भी ये बहुत अच्छा लगता है। ऐसा नहीं है कि अच्छा ना लगे। आप इसको इसमें चाकू वगैरह भी रख सकते हैं, जो भी है आप इसको इस तरीके से यूज़ में लेंगे। मैं हमेशा, आपने मेरी वीडियो में देखा भी होगा, मैं इसी में अपना स्पून रखती हूँ सारी इकट्ठा एक जगह ही, और एक साइड में आप इसे रख दें और आपका भी बहुत ही यूज़ में आ जाएगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है मुझे तो ये। तो आप इस तरीके से यूज में ले सकते हैं। आप इसमें चाकू वगैरह या छोटे जो भी बर्तन होते हैं ना, इस तरीके के चम्मच वो रख सकते हैं। और नेक्स्ट मेरा है, यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि हम बहुत ही जल्दी आसान तरीके से एक सब्जी बना करके तैयार किए करेंगे बिना लहसुन प्याज के। तो यहाँ पे मैंने मटर, टमाटर और आलू लिया है और मैं एक साथ ही सबको कट कर लिया है। टमाटर को भी मैं इसी में कट करूँगी, अलग से नहीं कट कर रही हूँ। और यहाँ पे मैंने गैस पर रख दिया है कुकर, इसमें थोड़ा सा ऑयल गर्म होने देंगे अच्छे से। उसके बाद हम हींग और जीरे का तड़का लगाएंगे। हींग और जीरे को चटकने के बाद तुरंत ही हम इसमें जो हमने प्याज, वो प्याज नहीं सॉरी, टमाटर, आलू और मटर को लिया था, टमाटर को भी मैंने इन्हीं के साथ कट कर लिया है आलू के साथ में। एक साथ ही हम सारी डाल देंगे और साथ ही हम सारे खट्टे मसाले हैं, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, धनिया, जो भी बेसिक से मतलब मसाले होते हैं सभी को मिक्स कर देंगे अच्छे से। और थोड़ा सा ना इसे पका लेंगे मसाले के साथ में आलू को, जिससे कि आलू के अंदर अच्छे से मसाला चला जाए। और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। और बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद में इसमें हम करेंगे पानी। तो ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और फ्रेंड्स, इतनी ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनती है कि आप इसे इस तरीके से सिंपल और आसान तरीके से बनाओगे तो पता चलेगा आपको। और हमारी बहुत जल्दी झटपट से दो मिनट भी नहीं लगती हैं इसे बनने में। अब इसमें हम टेस्ट के में आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसमें एक गिलास के करीब पानी ऐड कर दिया। अब इसका ढक्कन लगाकर दो से तीन सीटी आने देंगे। उसके बाद हम चेक करेंगे और टेस्ट के हिसाब से ऐड कर देंगे इसमें नमक।
और झटपट से हमारी एक बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी बिना प्याज, लहसुन का और टमाटर को भी हमने अलग से नहीं पकाया। यहाँ पर मैंने दो से तीन सीटी लगा ली थी, आप देख सकते हैं सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी थी। आप चाहो तो इसमें लास्ट में आधा नींबू का रस भी ऐड कर सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप इसे चावल, रोटी, पराठे किसी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत ही यमी और टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये। और कितने जल्दी बना के हमने तैयार कर ली है, झटपट से कोई भी सब्ज़ी समझ ना आए, सिर्फ आलू और एक प्याज, आलू और टमाटर हो, उसी से हमारी सब्ज़ी बन जाती है। आज मैं आपको बताऊंगी गैस सिलेंडर का मतलब क्या रहता है कि हमारे पास कभी-कभी एक ही सिलेंडर होता है या फिर हमें बुक करना रहता है तो हमें पता ही नहीं रहता है कि इसके अंदर कितनी गैस बाकी है, कितना खाली हो चुका है हमारा सिलेंडर। इसी को लेकर के बहुत टेंशन रहती है। तो यहाँ पे आपको मैं एक टिप्स बताऊंगी जिससे कि आप पता लगा सकते हैं कि हमारा जो सिलेंडर है कहाँ तक भरा हुआ है और कहाँ तक खाली हो गया। तो यहाँ पे आपको लेना है एक दुपट्टा। तो मैंने यहाँ पे एक कपड़ा लिया है, ये कॉटन का दुपट्टा है और इसको आप अच्छे से कर लीजिए गीला। ये मैंने अच्छे से गीला कर लिया है और गीला करने के बाद आप ये जो दुपट्टा मैंने लिया है ना, इसको सारे सिलेंडर पर इस तरीके से लपेट देंगे, सारे को आ, मतलब पैक कर देंगे इस तरीके से, इस तरीके से मैं कर रही हूँ। एक गांठ लगा करके इसको आप सारे सिलेंडर पर चारों तरफ घुमाकर इस तरीके से कर दें। और सारा सिलेंडर इस तरीके से करने के बाद आप इसे दो मिनट के लिए छोड़ दें। दो मिनट बाद आप इसे हटाएंगे कपड़े को, उससे पता चलेगा कि कितना सिलेंडर इसमें अभी गैस बाकी है। तो दो मिनट बाद हम दिखाएंगे मैं आपको कि कैसा मतलब रिजल्ट क्या निकलता है इसका। तो यहाँ पर हम इसे छोड़ देते हैं इसी तरीके से। तो यहाँ पे फ्रेंड दो मिनट हो चुकी थी और मैंने यहाँ पे इसे मतलब इस तरीके से कर दिया था। अब इसे हम दुपट्टे को हटा करके देखते हैं। यहाँ से हमें पता चलेगा कि जहाँ से हमारा जो सिलेंडर है गीला है, जहाँ पे आपको पानी दिख रहा होगा जो हमने मतलब गीला दुपट्टा लगाया था, तो समझ लीजिए वहाँ तक गैस आपकी है। और यहाँ से आप देख सकते, अभी मेरा सिलेंडर मैंने अभी नया ही लगाया था, ये ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। तो इसका ना यहाँ तक ये बिल्कुल सूखा था, तो इसका मतलब यहाँ तक इसका जो गैस है वो ख़त्म हो चुका है और थोड़ा मतलब आधे से नीचे तक गीला था और यहाँ तक इसका गैस अभी बाकी है। तो आप इस ट्रिक के साथ में पता कर सकते हैं कि आपकी गैस सिलेंडर कितना बाकी है। और नेक्स्ट मेरा टिप्स है इसको लेकर के, ये डबल साइड वाला जो टेप रहता है और बहुत ही काम आता है ये वाला टेप। पर इसकी एक प्रॉब्लम रहती है, जब भी हम इसे दीवार पर चिपका देते हैं तो ये फिर छूटता भी नहीं है। अगर छूटता भी है तो सारा जो दीवार पर रहता है पपड़ी जैसी उतर आती है। उसके लिए आपको ये किस तरीके से दीवार पर आप इसे चिपका सकते हैं जिससे कि हमारा जो टेप है जब भी आपको मतलब छुड़ाना है दीवार से वो अलग हो जाए और बिना ही उसके पपड़ी जैसी ना उतरे और आसानी से निकल जाए। उसके लिए आपको क्या करना है तो मैं आपको बताती हूँ। आपको लेना है इस तरीके का जो टेप होता है वाइट कलर का, ये वाला, इसको पहले हम कट करेंगे थोड़ा सा, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने वो वाला टेप था कट कर लिया है। अब इसके इस साइड में जिस तरीके साइड से आपको चिपकाना है दीवार पर, इस तरीके से पहले इसको इस वाले टेप को लगाएंगे, उसके बाद आप इसे दीवार पर चिपकाएं। आप इसको फिर दीवार पर इस तरीके से चिपका दें। आप इस तरीके से अगर चिपकाओगे, अगर जब भी आपको छुड़ाना है तो आसान तरीके से ये देखिए अलग हो जाएगा, दीवार पर बिल्कुल भी निशान वगैरह कुछ भी नहीं पड़ेगा। तो आप इस तरीके से इसे यूज में लें तो आपका जो टेप है आपकी दीवार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। बहुत ही यूजफुल टिप्स है ये, आप इसको यूज कर सकते हैं। कैसा लगा आपको ये वाला टिप्स ज़रूर कमेंट करके बताएं। और ज़्यादातर तो हम इसे बैलून वगैरह लगाने के लिए दीवार पर हम लगाते हैं, डेकोरेशन करने के लिए यूज करते हैं, तो आप ये इस तरीके से इसको यूज में ले सकते हैं। और नेक्स्ट मेरा टिप्स है, यहाँ पे मैं बताऊंगी आपको कि बिस्किट का पैकेट खुल जाता है। अगर आप इसे इसी तरीके से छोड़ दोगे तो सारे बिस्किट हैं जो मतलब सॉफ्ट हो जाते हैं और बिल्कुल भी खाया नहीं जाता है। उसके लिए आपके बिस्किट हमेशा क्रंची ही रहें, एक जैसे हम पैकेट से खोलते हैं वैसे ही निकलें। उसके लिए क्या करना है, अगर पैकेट खुल जाता है उसके बाद आपको एक इस तरीके से कोई भी डब्बा ले सकते हैं और इसको आप इसमें रख दें। आप कोई भी ले सकते हैं। ये तो जैसे मतलब कुछ सामान बाहर से आता है तो मैं इस तरीके से साफ़ करके रख लेती हूँ। आप उसको इस तरीके से बंद करके रख दें। साथ ही साथ आप इसे बाहर ना रख के आप इसे रखें फ्रिज में। आप अगर फ्रिज में आप ये बिस्किट रखेंगे ना तो आपके बिस्किट कभी भी सीलेंगे नहीं, आप हमेशा ऐसे ही क्रिस्पी रहेंगे, एकदम से क्रंची। आप इस टिप्स को ज़रूर फॉलो करें। आप इस तरीके से अपने बिस्किट को फ्रिज में रखेंगे तो आपके बिस्किट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो कैसा लगा आपको ये वाला टिप्स ज़रूर कमेंट करके बताएं।
तो यही थी मेरी आज की टिप्स, कैसी लगी आपको प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब।